हाई फ्रेंड्स यह रूम हीटर है यह इसको चेक करते हैं इसमें क्या हुआ है अगर आपके घर पे भी आई यह तो आप खोल के इसको रिपेर कर सकते हैं अगर जानते हैं कैसे पेच में निकाल रखी थे इसके बस कवर खोला यह निकल के ऐसे हो गया अंदर देखिए अंदर का यह है यह यह फैन है ऐसे चलता है जहाबा देता है और वह यह थर्मोस्टेट अगर फैन मंद वाजा तो यहां पर हीटर ज़्यादा होने पर आग नहीं लगे इस प्रेंग आपकी खराब नहीं नहीं होगी और यह ट्रिप कर देगा इसको, और यह इसका best benefit है, कि यह जलेगा नहीं कभी भी, अगर फैन बंद हो जाता तो ओबर इट हो जागा जाएगा सेधी से बात है, तो उस condition में यह ट्रिप कर जाता है, यह best है इसके लिए, तो आगे बढ़ते हैं, यह फिलाल क्या है कि यह मैंने ओन किया, और यहां से यह ओन किया, तो फैन देखो चल रहा है इसका, ठीक, लेकिन हीटर गर्म नहीं हो रहा, गर्म हवा नहीं आ रही है, तो यही देखना है, इसमें क्या problem है, चेक करते हैं, और अगर आपको यह वीडियो पसंदा रहा हो, तो लाइक करें, करें, सेर करें, तक आने वाली वीडियो आपको मिलती रहें, और भी कुछ जानकारी चाहिए, तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेड लेख सकते हैं, चेक करते हैं, इसको क्या problem है, यह थर्मो इस्टेट है, हम इसको यहां से यह सोट करके भी देख सकते हैं, यह देखो, यह मैंने सोट कर दिया, यह सोट कर दिया, तो यह गर्म हवा आने लगा, यह देखो, सपार्क कर रहा है, यहन sytu gitu यहां से यह लग नहीं रहा था, गर्म हवा आने लगी, इसमें भायों से यह problem है, कि यह थर्मोविट्रेट हमारा यहां से यह कर बनारइज हो गया है यह प्रोपर वर्क नहीं कर रहा ह।। अब इसको आप कर से क्लीन कर सकते हैं। क्लीन करने के बाद इसको अब ह chains check की कते हैं पियर असको फ्लियो मत्लाइज बंद करने चार यहां हो जाएगा स्थ। तो भायों ये मैंने क्लीन कर दिया है अब मेरा ये ब्लूवर अच्छा चल रहा है बढ़िया चल रहा है ये इसी प्रकार से आप अपने गर पे इसको सही कर सकते हैं ये हो गया है सही तो आप साइमरी पेपर से साफ के और ये चलने लगा ये आटोमेटिक कट करने लगता है अगर इसका बढ़ जाये तो सेफ्टी है मैंने अच्छा है और बाकि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें कमेंट करें सब्सक्राइब करें इसे रिलेटेड वीडियो मैं डालता रहता हूं और भी कुछ जानकारी चाहिए तो आप मुझे पता सकते हैं थैंक तू बाकि करेंने चाहिए